हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आप सबका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज का जो हमारा प्लान है, प्लान नंबर 15 है, जो कि duplex प्लान है और साथ ही साथ है प्लॉट साइज़ जो हमारा है वो पैंतालीस गुणे बावन है और जो हमारा three B H K house plan है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों इस प्लान को मैं पूरा स्केच करके आप लोगों को बताने वाला हूँ और सारी साइज़ के साथ में इस पर डिस्कस करने वाला हूँ। ये इसका एलिवेशन रहने वाला है, कैसे बनाना है, कैसे बनेगा, ये सारा कुछ मैं इस वीडियो में डिस्कस करूँगा और आप कितने साइज़ के प्लॉट पे ऐसा एलिवेशन बना सकते हैं ये भी मैं लास्ट में बताऊंगा आपको। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। सबसे पहले क्या करते हैं हम कि आउटलाइन जो है वो ड्रॉ कर लेते हैं किसी भी प्लॉट के। ठीक है दोस्तों, और साथ ही साथ में फिर हम आउटलाइन ड्रॉ करने के बाद मान लीजिए कि हमने ये आउटलाइन ड्रॉ कर दी है। ठीक है दोस्तों, जो कि ये ड्रॉ हो गई। ठीक है गाइस, और फिर मैं अभी आपको बताने वाला हूँ कि उसमें जो मैप मैं थ्री डी दिखाया हूँ उस बेसिस पे कहाँ पे कितना हमें प्रोवाइड कराना है वो सब चीज़ें मैं मैं बताऊँगा। ठीक है दोस्तों, तो क्या करते हैं हम यहाँ पे रूम कर लेते हैं क्योंकि इसका फेस हमारा ईस्ट है और जो सामने पोर्च दिखता है गाइस, जो गोल पिलर दो हैं वो ये यहाँ पे हो गए और ये पोर्च हो गया। ठीक है दोस्तों, और फिर ये ड्राइंग रूम हो गया। ये तो क्लाइंट के ऊपर बेसिस पे डिपेंड करता है गाइस कि हमें क्या करना है और कहाँ पे कितना रूम और क्या रखना है। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ इस तरीके से गाइस हमारा हो जाएगा। तो ये हमारा दूसरा रूम हो गया और ये टॉयलेट हो गया। ठीक है दोस्तों, और ये हमारी स्टेयर्स हो गई। गाइस मैं ये लाइंस को स्केच फुल स्केच करके आपको समझाता हूँ। ठीक है दोस्तों, जिससे कि आपको ये बहुत ही अच्छे से समझ में आए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि इससे मैं स्केच करके लाता हूँ। ओके, तो गाइज़ ये मैंने पहले से ही स्केच कर रखा हुआ है और आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये मैंने पहले से ही स्केच कर रखा हुआ है और मैं आप लोगों को समझाने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा जो है वो पोर्च है। ठीक है, जिसका साइज़ जो है हमारा गाइस वो है thirteen point three, thirteen point three और मल्टीप्लाइड बाय 16.7, यानी कि 16.7 जो हमारा ये है। ठीक है दोस्तों, और 13.3 जो हमारा है वो हमारा ये पोर्शन है। ठीक है दोस्तों, जो कि ये जो है ये टाई बीम मैंने शो की है। यहाँ पे पार्किंग गाड़ी वाड़ी आके आपकी इधर ये यहाँ पे पार्किंग हो सकती है अगर आपके पास स्पेस है तो। ठीक है दोस्तों, अब ये मेन गेट है हमारा, ठीक है दोस्तों, तो ये जो मेन गेट हमारा है वो डबल डोर का लगेगा यहाँ पे। ओके, तो ये जो हमारा है ड्राइंग एरिया है। ठीक है दोस्तों, ड्राइंग एरिया, ओके, जिसका साइज जो है हमारा वो थर्ट twenty three point one into seventeen point three है। ठीक है दोस्तों, तो अब अगर हम बात करते हैं तो ये इससे ये ड्राइंग रूम से कनेक्टेड एक कनेक्ट कनेक्टेड एक हमारा वॉशरूम है। ठीक है दोस्तों, जिसका साइज़ जो है वो हमारा फाइव फीट ऐसे है और टेन फीट ये है, ये। ठीक है दोस्तों, यानी कि फाइव इंटू टेन है। ठीक है दोस्तों, अब दूसरा फिर हम वापस ड्राइंग रूम में आ जाएंगे। ड्राइंग रूम से हम लॉबी में जाएंगे और लॉबी ये जो है ये duplex प्लान है, इस वजह से इन जो क्लाइंट थे उनको वो इलिप्टिक शेप में हमें छत में ओटीएस यानी कि ओटीएस है। ठीक है दोस्तों, इसका जो साइज़ है, इसका जो रेडियस है वो थर्टीन पॉइंट वन इस साइड है और ये फोर फीट ये है। ठीक है दोस्तों, और ये जो यहाँ से है ये तो ओपन रूफ की बात हो गई। अब ये जो पूरा हॉल है हमारा, ये हमारा ओपन है पूरा हॉल की टाइप से। ये हमारा यहाँ पे डाइनिंग एरिया हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, डाइनिंग एरिया, और जो इसका साइज़ है वो है सिक्सटीन पॉइंट नाइन और जो ये साइड साइज है वो हमारा है इनर साइड है फोर्टी थ्री पॉइंट सिक्स इंचेस। ठीक है दोस्तों, ये जो साइड है, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। ठीक है, अब ये जो है हमारा, ये हमारा है गाइस, ये किचन है। आप इसे ओपन भी रख सकते हो, बट इनको जो है वो क्लोज्ड किचन ही चाहिए था। किचन का जो साइज़ है, किचन का जो साइज़ है गाइस वो हमारा है ten point ten into eleven point eleven. ठीक है दोस्तों, तो अप्रॉक्सीमेटली ट्वेल्व फीट आप कह सकते हो, काफ़ी बड़ा है। ठीक है दोस्तों, और इसकी जो विंडो है वो हमारी इस साइड में लगी हुई है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा पूरा प्लान जो है वो ईस्ट फेसिंग का है, इस वजह से तो हमारा नॉर्थ ईस्ट जो हो जाएगा, यहाँ पे हमारा किचन होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो उस बेसिस पे है। अब हम वापस आते हैं इस रूम को देखते हैं, तो ये एक स्मॉल रूम है, स्टोर टाइप का, आप स्टोर भी बोल सकते हो या रूम बोल सकते हो। Nine point eight into nine point eleven या चिल्ड्रन रूम आप कह सकते हो। साथ ही साथ इससे कनेक्टेड जो है हमारा वो पूजा रूम है।
ठीक है दोस्तों, पूजा रूम का जो साइज़ है वो nine point eight into seven feet है। ओके, और इसकी जो डोर एंट्री है वो ये है। ठीक है, अब हम वापस फिर लॉबी में आ जाते हैं। लॉबी से हम रूम नंबर एक में जाते हैं। रूम नंबर जो एक है हमारा, उसका जो साइज़ है वो twelve point twelve into fifteen feet का है, जो कि काफ़ी अच्छा साइज़ है गाइस। तो और फिर अगर हम बात करते हैं इसके, इससे कनेक्टेड वॉशरूम की, तो ये हमारा, आप इसमें ड्रेसिंग एरिया भी बना सकते हो, ड्रेस एरिया, और इसे वॉशरूम भी बना सकते हो, या इसमें आप बाथ टब वगैरह सब कुछ सफिशियंट, काफ़ी अच्छा स्पेस है फाइव इंटू फिफ्टीन फिट का। ठीक है दोस्तों, तो अब हम वापस से फिर लॉबी में आते हैं। लॉबी से ये जो ड्राइंग एरिया है उसका जो डबल डोर एंट्री है हमारे लॉबी में जाते उसी के ठीक सामने, यानी कि सात, सात फीट का, सात पॉइंट फोर फीट का जो हमारा है वो स्टेयर केस है, ठीक है, चौड़ा, और जिसमें कि ये यहाँ पे राउंड अप शेप में रहने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो अब अगर हम बात करते हैं, ये इसका ड्राइंग रूम के ठीक फ्रंट पे रखा गया है कि जैसे ड्राइंग रूम में बैठा जाए तो ये राउंड क्लॉक, मतलब क्लॉकवाइज जो स्टेयर्स हैं वो हमारी बहुत अच्छा लुक दे। ठीक है दोस्तों, अब वापस हम अगर आते हैं इसके रूम नंबर टू में, रूम नंबर टू, तो रूम नंबर टू का साइज़ भी जो है वो ट्वेल्व इंटू फिफ्टीन ही है, और इससे कनेक्टेड जो वॉशरूम है गाइस उसका भी साइज़ जो है वॉशरूम यानी कि बाथरूम चीज़ एक ही होती है एंड टॉयलेट। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो साइज़ है वो फाइव इंटू फिफ्टीन ही है। ठीक है दोस्तों, अब विंडो की बात करते हैं तो इसकी बैक साइड पे विंडो है रूम नंबर टू की, और ये जो वेंटिले वेंटिलेटर है, सॉरी वेंटिलेशन के लिए हमारा ऊपर छोड़ा गया है, और साथ ही साथ में ये जो है वो ये एक रूम नंबर वन की विंडो है और ये इसका वेंटिलेशन है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम बात करते हैं ये लॉबी में दोनों तरफ से, लॉबी में दोनों तरफ से जो गाइस है वो हमारी विंडो लगाई गई है। ठीक है दोस्तों, और सेम इधर से भी हमारी विंडो है। ठीक है, अब सबसे मेन पॉइंट क्या है गाइस कि जो हम थ्री डी देख रहे हैं उसके फ्रंट में ये विंडो है, बट अगर ये वॉशरूम में ओपन होगी गाइस दोस्तों तो मेरे अकॉर्डिंग तो ये सही नहीं है, इसलिए ये हाफ सेमी मतलब वो डमी डमी विंडो लगने वाली है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप डमी विंडो लगाएंगे और इसका जो नौ इंच का वॉल है उसमें चार इंच में आप विंडो लगा देंगे डमी, और साथ ही साथ में चार इंच इसका पीछे से कवर कर देंगे, जिसकी वजह से ये वॉशरूम हमारा जो है वो फुल्ली कवर्ड हो जाए। ठीक है दोस्तों, यानी कि प्राइवेसी फुल हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आया होगा और कैसे आपको ड्रॉ करना है इसलिए मैंने इसे बताया, वरना मैं इसे ऑटोकैड पे भी आप लोगों से डिस्कस कर सकता था। और साथ ही साथ में दोस्तों अगर आप इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं और पिलर्स जो है वो जितने भी पॉइंट्स मैंने रेड से दिखा रखे हैं ठीक है दोस्तों, ये इनके पिलर हैं यानी कि कॉलम्स हैं और ठीक है दोस्तों, और ये जो हमारा फ्रंट में दिखते हैं चार कॉलम जो है वो राउंड शेप में, तो ये हमारे कॉलम जो है वो राउंड सर्कुलर कॉलम है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं हम इसके स्ट्रक्चरल प्लान की। तो स्ट्रक्चरल प्लान जो है आप लोग कमेंट करिए, अगर आपको 50 बाई 50 में इसका लुक चाहिए सेम लुक में तो आपका 50 बाई 50 हो जाएगा। और मिनिमम आपको ये जो फ्रंट एरिया रखनी है वो फोर्टी फीट या थर्टी सिक्स फीट ऐसे समथिंग इसका जो अगर फ्रंट आपका रहेगा तो वो ये जो आप एलिवेशन देख रहे हैं ये आपका डिक्टो ऐसा बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं चलते हैं इस वीडियो से और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी वीडियो में। ठीक है दोस्तों, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल के आइकन को दबा लीजिए जिससे कि ऐसे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन में आपको पहुंचते रहें। ठीक है दोस्तों।